हेलो फ्रेंट्स नमस्कार स्वागा दिसने वीडियों बात करने वाले हैं सिमुतुला आवास से बिद्धाले क्लास 11th इंट्रेंस एक्जाम का फॉर्म कैसे फिल करेंगे इस टिप बाइस टिप मैं आपको एक लाइफ फॉर्म फिल करके बताने वाला हूँ ताकि आपको फॉर्म फिल करने में किसी परकार की मिस्टेक न हो अगर आप दसवी पास हैं और आप जो है अगरहुवी क्लास में एडिमिशन लेना चाहते हैं सिमुतुला आवास से बिद्धाले में तो आपको जो है अप्लिकेशन फॉर्म आ चुका है आप फॉर्म को फिल करेंगे इंट्रेंस इक्जाम होगा इंट्रेंस के बेस पर आपका सेलेक्शन होगा तो फिरिंज देख सकते हैं यह इसका जो है ओफिसली नोटिफिकेशन जो है बिहार विद्धाले परिशा समीती के द्वारा जारी कर दिया गया है 2017-2024 के लिए क्लास 11 में एड्मिशन के लिए देख सकते हैं यह जो है यह नोटिफिकेशन जारी किया गया है पढ़ाई और खाना रहना सब चीज फ्री रहता है वहां पर आपको एड्मिशन यहां पर मिल दाएगा अब आए जानते हैं कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है तो फिरिंज फॉर्म अप्लाई करने के लिए एक तो यहां पर देख सकते हैं यह ओफिसली है बिहर मिदलbean परिशाष दोर्फ आउना यहां पर आना है और इसका लिंग मैंने आपको इस्रिप्सिन भॉक्स में डीरेट्ली दे दीया सकते हैं सब्से पहले फ्रींट आपको यहां पर करना है तो आप यहां पर कमारें पर करने लोगिन करना चाहते हैं मालने ज्ए और यहां पर इसका लास्टेट दिया है 26-9-22 तक आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं तो सबस्क्राइब आप रजिस्टर हैर पर क्लिक करेंगे जैसाब इस पर क्लिक करेंगे आपका यहां पर नाम क्या है के इंडिट्स नेम उसके ब्लॉक भी आपको यहां पर चूच करने का आएगा इनले करेंगे इसको से रजिस्टर पर क्लिक करेंगे जैसे आपका यहां पर देखिए रेजिस्टर हो जाता है आपका रजिस्टर बोला गया है कि आपको नोट भी कर सकते हैं आपको ओके करना है को के करने के बाद से यहां पर देखिए आपका जो है अप्लिकेशन नंबर सबसी सो हो जाता है और यह जो मैं आपको फॉर्म भर के दिखा रहा हूं तो आप सिर्यस मत लिजए मैं किसी का परसनल जनकारी यूज नहीं कर रहा हूं अब यहां पर देखिए action यहां पर option आ रहा है अब आपको यहां क्या करना है फिल या इडिट का option मिल रहा है तो सबसे पहले आप फिल इडिट पे क्लिक करेंगे तो यह automatic जो है फॉर्म फिल आप के लिए आपको रीडारेक्ट कर देगा अब यहां पूछ रहा है तो अपना परसंटेज बताएंगे नेसलिटी और इंडियन रहेगा और यहां पे आपको पूछ रहा है कि पलिज मेंसर्म अधार नमबर आपको यहां पे अधार नंबर ह है 12 ouटा है निए आपको नीचे हानी है यहाँ पे अधार नंबर मेंसर्ड कर देना है अगर आप second vision है, third vision है, तो भी आप form को apply कर सकते हैं, आपका जो यहाँ पर selection होता है, entrance exam के base पे होता है, समझभा गया ला, तो आप अपने according बता सकते हैं, जो भी आपका entrance exam, मतलब जो भी आपका marks मिला है, percentage बता सकते हैं, यहाँ पर percentage बता रही है, उसके बस यहाँ पर आपको अपना address लिखना है, जिससे correspondence address, जिस तरह से अधार काट पर आपका proper address है, आप उस तरह से address को अच्छे से लिखेंगे, CT यहाँ चूज करेंगे, यहाँ पर pin code लिखेंगे अपना address का, अब आपका correspondence address सेम सेम है, permanent की तरह सेम सेम यहाँ टिक करेंगे, सेम सेम copy हो जाएगा, अ उसके बसे यहाँ पर जो है, दस्वी क्लास का, जो है, स्केन, ओरिजिनल, ओरिजिनल, जो मार्क सिट होता है, उसको स्केन करके upload करनी है, ओरिजिनल जो होता है, जो आपको स्कूल से मिला है, ओरिजिनल, उसके बस से बोल रहा है कि, please select the original स्केन certificate for proof of date of birth, और फिर से यहाँ ओरिजिनल जो है, certificate भी आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर upload करना है, तो यहाँ पर देखे, यहाँ पर बोला गया है, equivalent mark sheet to be uploaded, mark sheet या certificate दोनों में से कोई भी upload कर सकते हैं, और यहाँ पर original स्केन certificate, दस्वी क्लास का certificate यहाँ पर आपको upload करनी है, जिसमें data birth लिखा हो, यहाँ पर अपना category certificate upload करनी है, जिसे कि अगर आप EWS हैं, SCST हैं, या OBC हैं, तो आपको अपना category certificate यहाँ पर जाती परमारपत्र यहाँ पर आपको upload करनी है, और यहाँ पर file size बोला गया है, कि अगर आपका color photograph है, तो उसका जो है 50 से 100 के भी के बीच होनी चाहिए, आपका जो documents है, जैसे कि mark sheet वगरा या 30 certificate यह जो है 1500 के भी से कम होनी चाहिए, तो यह जो है आपका documents upload करने का format बताया गया है, और यहाँ पर बताया गया है, के भी का size क्या होनी चाहिए, documents जो भी upload करना है, जैसे कि 30 certificate हो गया, या mark sheet हो गया, वो आपको PDF में केवल होनी चाहिए, बाकी स आप यहाँ पर सब चीज मिलाते हैं, सब चीज सही है, तो आप यहाँ पर final submit कर देंगे, अगर कुछ भी गलत है, तो आप go to application address पर जाएंगे, और वहाँ पर फिर से आपको edit करने का option आ जाएगा, चले यहाँ पर करते है final submit, जैसे आप submit पर क्लिक करेंगे, और यह श्योर क पर क्लिक करके देख सकते हैं, अगर आप कुछ भी edit करना चाहते हैं, तो edit भी कर सकते हैं, अगर यह दोनों में से कुछ भी नहीं करना आपको, तो आप make payment का option मिलेगा, आप जो है directly इस पर क्लिक करेंगे, इस पर आप जैसी क्लिक करते हैं, यह आगे फिर से process करता है, और आ आपके पास HDFC bank का details है, HDFC bank का card यूज करते हैं, तो यह दोनों में से credit card है, तो यह वाला option, debit card है तो यह वाला option, other bank का है, HDFC के अलाला तो यह option, और other bank debit card है तो यह वाला option, बाकी net banking क्या भी है, UPI का भी option, अगर आप UPI चूच करेंगे, यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर दे bank यहाँ पर देखिए, आ रहा है, अब जिस्वी bank से आपको payment जमा करना चाहते है, net banking वह आप चूच करेंगे, payment payment पर क्लिक करेंगे, आपको payment जमा हो जाएगा, तो इस तरह से आपको form को apply करना है, उमीद करता हूँ, आपको जनकारी समझ में आ गया होगा, मैंने direct link आपको description box में दिया हुआ है, आप इस पर आएंगे, यहाँ पर आने के बाद से रेजिस्टर कर सकते हैं, अगर आपको देखना है, अल्रेटी रेजिस्टर है आप, तो आप यहाँ पर क्लिक करके, जो है, login का section खूल जाता है, username, mobile number हो जाएगा, password, OTPM, login कर सकते हैं, और बागी का आ लाइक कर दीजेगा, और यह भी notification में अपने telegram में share कर दोंगा, वहाँ साप इसे download कर सकते हैं, इसमें काफी सारी जनकारी दी हुई है, आप इसे अपने अस्तर से एक बार ज़रूर पढ़ लिजेगा, form भरने से पाले, ताकि आपको सारी जनकारी अच्छे से समझ में आ ज है, मिलता है किसी नए वीडियो को साथ, नए जॉब के साथ, हमें दीजाए आएक और देखते रे जॉब स्ट्रक बाइब लिए, थैंक यू फॉर वाचिंग, जाहिन